मालेकूम युवर्ट बिसमें दायर माली नहीम आई सायमन अभी शिद्धिकी और वाचिंग माइ कोकिंग चैनल को विट सायमन अभी शिद्धिकी माइ डूडियर्टीज एस मेंगो हलवा बनाने के लिए मैंने बहुत सिंपल और इसी तरीका यूज किया है कोई भी इसमें इ प्रफली सा कट करके रख लिया है इसके अलावा मैंने कुछ नर्ट्स दिये हैं डाइन पिस्टेच्चु नर्ट्स एलमंट्स वालट्स दैजिंस एंड कैश्यू नर्स डेसिकेटिट के कोकूनट है के वड़ा एसंस है वन टेबल स्पून में बेकिंग पाउडर इस्तमाल करेंगí क्योंकि मैं नराएंस सोर इस्तमाल करूंगी और रोज का जेसे ईदाफा करती हूं करेंगे और इसके लावा वन कप मैंने चीने के पिंट करेंगे हैं तो यह तो आपने अपने मैंगों की प्योडियाल वहाइट करते हैं मैं अपने जंग में डाल दूंगी और इंगी प्यूरी ब्लेंड कर लोंगी हम इसमें सेफरों प्रेंट का भी इसाफा करेंगे पैन में मैंने एक ग्लास पानी डाल कर बॉयल्ड होने के लिए रख दिया था अब इसमें मैं वन कप चेनी एड़ करूंगी और इसका हम शीरा दयार होने के लिए रख देंगे चार पैस मैंने काड़िमम पौडर के लिए कर आप के लगा यह तो किया घॉल के अप लिए है μसक्ति और दे दुनहीं तो जा सकता है इसमें अब हम वन टेबिल स्पून और के गुलाब एड़ करेंगे इससे जो है इसके खुश्बू बहुत ही अच्छी आती है बहुत ही यूनीक और यह मैं ऐसी रेसिपी बना रही हो कि अब तक मैंने कहीं पर देखी नहीं है यह रेसिपी और यह रेसिपी मेरे घर में और मे इसमें हम थोड़े से डायन डालकर उनको फ्राइब करेंगे पहले ताकि डायन अब इसमें हम प्यूरी पीशी ती वह एड़ कर दूंगी मैं और उसको तेज तेज चलाते हुए जैसे हम बेसन या सुजी का हलवा बनाते हैं इस तरीके से इसको घुमाएंगे या केड़े कोकुनट एड़ कर देंगे वन टेबल्स्पून बेकिंग पाउडर ये इसमें डालकर तेज तेज में चलाओंगी और इत्मा चलाएंगे कि यह आम जो है वह तेल चोड़ देंगे बिशंदय को आप देख सकते हैं साइड़ों में आईल आ गया है अब मैं इसमें स करूंगी और इसको दुबारे की बनाई शुरू कर देंगे इसको ची तयार से हम मिक्स करेंगे इसको डाल दिया है ताकि इसमें कोई लाम्स ना रहे और फिर मैं इसे पकने के लिए और भूनने के लिए 10 से 15 मिंट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ तेविल स्पून्स में काड आइल भी इसका चूटना शुरू हो गया है अब मैं इसे मजीद एक से दो मिंट तेज आश पर पकाऊंगी और फिर इसे त्रे में निकाल कर सेट पूनिक लिए छोड़ दूँगी जीशनत पेंदा छोड़ दिया है अब मैं इसे निकाल दूँगी मैंने हलवे को बाउर में निकाल लिया है अब मैं इसकी मेवे से कर दूँगी और इसे रूम टेमपरेचर पर आने के लिए छोड़ दूँगी उसके बाद इसे मैं एक से दो घंटे फ्रीज में रख दूँगी मेरा मैंगो का हलवा बिलकुल रेडी है यह बहुत ही मज़े मज़ेगा यूनीक सी रेसिपी है आप ट्राय करें अपना फीट फीडबैक मुझसे शेयर करें और मेरी वीडियो को अपनी कॉंटेक्स और शेयर में शेयर करें ताकि मेरे चैनल को मजीद सब्सक्रिप्शन मिले और मेरे यूट्यूब मेरी वीडियो उसको आगे देखने का बहुत बहुत शुक्रिया मुझे अपनी दौाओं में याद रखा करें टैंक्स पॉर वाचिंग साहिमन लगी से देखें